Everyone, today we will discuss a very very important topic or you can say quick revision between uh, parametric test and non-parametric test. Research aptitude में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं, तो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहिएगा। तो Parametric Test वो होते हैं जहाँ पर आप कुछ पैरामीटर सेट करते हैं, बट Non Parametric के अंदर जहाँ पर आपके पास कोई पैरामीटर नहीं होता है, in a simple definition. Parametric test जहाँ पर आप क्वांटिटेटिव डाटा का यूज़ करते हैं और जो सैंपल का साइज़ है वो आपके पास क्या होता है, लेस होता है। Parametric आपके मोर पावरफुल होते हैं कंपेयर टू Non Parametric. उसके साथ साथ Parametric जो टेस्ट है वो बेसिकली आप वहाँ पर अजम्पशंस को बना के चलते हैं, कुछ अजम्पशंस वहाँ पे आती हैं। अब मैं Non Parametric की अगर मैं बात करूँ, वो क्या होता है, लेस पावरफुल होता है कंपेयर टू Parametric। ये क्वेश्चन भी आ चुका है गुजरात सेट में भी आपने देखा होगा कौन सा ज़्यादा पावरफुल है, Parametric। नेक्स्ट जो क्वेश्चन भी बन चुका है इसके ऊपर भी कि अजम्पशंस फ्री फ्रॉम अजम्पशन है या फिर इसमें अजम्पशंस आती हैं, तो Non Parametric में कोई अजम्पशंस नहीं आता है, it's an assumption free test. उसके साथ साथ जो Parametric है वो पियर्सन को यूज़ करता है and, uh, Pearson is for correlational test, ठीक है। एंड Non Parametric किसको यूज़ करता है, स्पेयरमैन को यूज़ करता है। आई होप ये बेसिक डिफरेंस आपको क्लियर हुए होंगे। वीडियो का फीडबैक जरूर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। Do like it, share it and subscribe the channel. Thank you.